नमस्कार साथियों, मैं मिंटू सिंह आपका स्वागत करता हूं Vision Academy की ऑनलाइन क्लास में। देखिए, FIRSTGRADE के लिए हमने एक ऐसे स्टार्ट कर रखा है in praise of chimney sweeper. आज हम उसको कंप्लीट करेंगे। 11 पैराज उसमें हो चुके हैं। चलिए करते हैं para number 12। In one of state beds in Arundel Castle a few years since under a ducal canopy. तो देखिए, यहाँ पर लेखक जो है चार्ल्स लैम्ब, वो बात करता है कि एक कुछ समय पहले की बात है कि राजा होवार्ड, राजा होवार्ड का महल था, उस महल का नाम था अरुंडल कास्ट। तो उस महल में एक ड्यूकल कैनोपी बनी हुई थी। ड्यूकल कैनोपी का मतलब एक छत्र टाइप बना हुआ था, ठीक है। एक कमरे के अंदर जो शयन कक्ष था उसमें एक छत्र बना हुआ था, ड्यूकल कैनोपी बनी। That the seat of Howard is an object of curiosity to visitor. देखिए, the that seat of Howard, जहाँ पर वो छत्र बना हुआ था, तो वो राजा होवार्ड का सिंहासन था और वो सिंहासन बड़ी ही उत्सुकता का विषय बना रहता था। जो दर्शक आते थे उसको स्पेशल देखने के लिए आते थे। चीफली फॉर इट्स बेड, और विशेष तौर पर उसका जो आलीशान बेड लगाया हुआ था ना, उसको देखकर बहुत ज़्यादा प्रभावित होते थे लोग। In which the late duke was specially a connoisseur, तो जिसमें क्या है, लेट ड्यूक जो राजा अब मर चुका है, इस दुनिया में नहीं है, वो आराम किया करता था, एक शयन कक्ष के रूप में उसको यूज किया करता था, या कॉन्सर का मतलब शयन कक्ष के रूप में उसको यूज किया करता था। Encircled with curtains of delicatest crimson, मतलब बहुत ही क्रिम्सन कलर के, सिंदूरी रंग के क्या है उसमें पर्दे लगे होते थे। With starry coronets interwoven folded between a pair of sheets whiter and softer than lap where Venus lulled Ascanius. देखो अब क्या बताया है कि उस बेड पर बहुत ही सॉफ्ट और वाइट कलर की दो बेड शीट्स पड़ी थी, दो चादरें पड़ी थी, और उसमें क्या है, एक chimney sweeper ऐसे लिपटा हुआ था जैसे कि वीनस ने अपने सफ़ेद शीट्स में अस्कैनियस को लपेट रखा है। अस्कैनियस था एक राजा था, अस्कैनियस अल्बा लोंगा, इस जगह का राजा था अस्कैनियस। तो ऐसा माना जाता है जैसे कि वीनस ने उस एस्केनियस को अपने उस कपड़े में लपेट रखा है, अपने पुत्र के समान उसको लपेट रखा है। वाज डिस्कवर्ड बाय चांस, तो वो क्या है, वो बच्चा बाय चांस उस बेडशीट में लिपटा हुआ पाया गया। After all method of search had failed, जब सभी तलाश कर रहे थे कि वो chimney sweeper गया कहाँ, तो सारे मेथड जब फेल हो गए तो किसी ने उधर जाकर देखा। At noon day fast asleep a lost chimney sweeper, तो क्या हुआ, वो chimney sweeper उस बेड में सोया हुआ पाया गया। देखिए क्या है, इसमें ये बताया गया है कि एक महल था और उस महल के अंदर एक बहुत ही आलीशान बेड लगा हुआ था, जो कि बहुत ही क्यूरियोसिटी का विषय था, उत्सुकता का विषय था दर्शकों के लिए। लेकिन अचानक क्या हुआ, एक दिन एक chimney sweeper उसमें सोया हुआ पाया गया। अब ये भी कोई हिंट देता है, आगे लेखक बताएगा ये किस चीज़ की हिंट है। हाँ जी, the little creature having somehow confounded his passage among the intricacies of those lordly chimneys by some unknown aperture had alighted upon this magnificent chamber. देखो हुआ क्या, ये छोटा सा जो जीव है जैसे तैसे करके, the little creature having somehow confounded his passage among the intricacies of those lordly chimneys. तो देखो बड़ी बड़ी चिमनीज जो थी वो बड़ी ही जटिल थी, उसके रास्ते बड़े अंधकार भरे थे, तो उनमें से होता हुआ जैसे तैसे करके क्या हुआ, among the intricacies of those lordly chimney by some unknown aperture. Aperture होता है छेद, रास्ता, पता नहीं किसी अनजान रास्ते से वो छुप छुप पा के क्या हुआ, had alighted upon this magnificent bed, और इस बेड पर आकर सो गया, आलीशान बेड पर आकर सो गया। And tired with his tedious exploration was unable to resist the delicious invitement to repose. तो वो इतना ज़्यादा टायर्ड हुआ पड़ा था, टायर्ड विद टेडियस एक्सप्लोरेशन मतलब काम कर कर के इतना ज़्यादा थका हुआ था कि वो अप, इस बात में असमर्थ था, वाज अनेबल टू रेसिस्ट, अपने आप को रोक नहीं पाया, अपने आप को रोकने में असमर्थ था। The delicious invitement to repose, repose होता है आराम करना, तो आराम करने का जो इनवाइटमेंट, जो आमंत्रण वो बेड दे रहा था, तो ये chimney sweeper अपने आप को रोक नहीं पाया। Which he, which he there saw exhibited, जो उसको वहाँ सामने दिखाई दे रहा था। So creeping between the sheets very quietly, इसलिए अपने रेंगते हुए, क्रीपिंग करते हुए, रेंगते हुए शीट्स के बीच पहुँचा, बड़ी चुप चुपचाप शांति से। Laid his black head upon the pillow, और अपना काला सिर उसने पिलो के ऊपर रखा। And slept like a young Howard, तो ऐसे सो गया ये ऐसे राजकुमार होवार्ड हो, होवार्ड का बेटा, छोटा बेटा एक राजकुमार हो, यंग होवार्ड हो, इस प्रकार से सो गया, मतलब उस महल को अपना समझ के सो गया। देखो इसमें यही बताया गया कि एक चिम, एक समय की बात है, राजा होवार्ड का महल था, उसमें एक पलंग था और एक chimney sweeper चिमनियों को साफ़ करते करते थक गया था और वो कहीं ना कहीं से छुप छुपा के आते हुए उस राजा के महल में पहुंचा और वहाँ पर आकर वो बेडशीट के अंदर लिपट कर सो गया, उस आलीशान बेड पर सो गया। Para thirteen, such is the account given to visitor at castle. तो इस ऐसी कहानी सभी जो दर्शक उस महल को देखने के लिए आते हैं तो वहाँ बताई जाती है, सुनाई जाती है। लोग ये कहानी बताते हैं दूसरों को, जितने भी दर्शक वहाँ आते हैं उनको ये बच्चे की कहानी सुनाई जाती है कि एक chimney sweeper किस तरीके से वहाँ चुपके से आकर सो गया था। Para fourteen, but I can't help seeming to perceive a confirmation of what I have just hinted at this story. लेकिन मैं अपने आप को रोक नहीं सकता, बट I can't help, मैं अपने आप को रोक नहीं सकता ये अनुमान लगाने से कि जो अभी अभी मैंने हिंट बताई थी पिछले कुछ पैराज में, पैरा नंबर इलेवन टेन इनमें बताया था कि ये जो बच्चे हैं किसी शाही ख़ानदान के नोबल घराने के लगते हैं, शाही घराने के लगते हैं, जिनको उठाया गया हो और वो ज़बरदस्ती उनको chimney sweeper बनाया गया। तो ये जो हिंट है मैंने पहले दी थी, तो मैं इसका अनुमान लगाने से अपने आप को रोक नहीं सकता। A high instinct was at work in the case. ये जो बात हुई है तो इस केस में क्या है, एक बहुत ही ऊंचे कुल में पैदा हुए बच्चे की प्रवृत्ति, जो मूल प्रवृत्ति होती है ना, इंस्टिंक्ट होता है, जो मूल प्रवृत्ति ने ये काम किया, अदरवाइज उससे उसने ऐसा नहीं करना था। मतलब आदत होती है, पहले जब छोटा था, बहुत ही छोटा था, तो ऐसे आलीशान बेड पे सोता होगा, तो वो मूल प्रवृत्ति ने उसको अपनी ओर आकर्षित किया होगा। तो ये काम किसने किया? उसकी आदत ने, मूल प्रवृत्ति ने किया। A high instruct, high instinct was at work in case. इस सिलसिले में बहुत ही उसकी हाई इंस्टिंक्ट रही होगी, उसके जो प्रवृत्ति है उसने ये काम किया होगा, और I am mistaken, या फिर मुझसे गलती हो रही है। तो लेखक यहाँ कहता है कि उस बच्चे का उस बेड पे चले जाना कोई आम बात नहीं है। मैं ये अनुमान लगाता हूँ कि उसके अंदर जो मूल प्रवृत्ति थी उसने उसको बेड पर जाने के लिए मजबूर किया। Is it probable that a poor child of that description with whatever weariness he might be visited would have entered? तो यहाँ एक सवाल पूछ रहा है लेखक, कहता है is it probable, क्या ये संभावना हो सकती है, ऐसा हो सकता है that a poor child of that description, इस तरह का एक गरीब chimney sweeper, poor child of that description का मतलब है इस तरीके का एक गरीब chimney sweeper, with whatever weariness he might be visited, चाहे उसको कितनी भी थकान हुई हो, what ever weariness कितनी भी थकान, ही माइट विजिटेड मतलब कितनी भी थकान उसको हुई हो, वुड have entered, क्या ऐसा साहस कर सकता।
इतना साहस समझो, दुस्साहस समझ लो कि कोई भी chimney sweeper है अदरवाइज ऐसा काम नहीं करता, क्योंकि ये बहुत ही दुस्साहस का काम है राजा के बेड पर जाकर सोना। अंडर सच अ पेनल्टी, उसको बहुत बड़ी पेनल्टी लगाई जाएगी, बहुत बड़ी सज़ा दी जाएगी। पेनल्टी पैसे की तो नहीं लगा सकते, हो सकता है कि उसको बताया गया उसको बहुत बड़ी सज़ा मिलेगी उसको। As he would be taught to expect, उसको पहले ही ये बात सिखाई गई होगी कि महल में किसी चीज़ को मत छूना, किसी चीज़ के नज़दीक मत जाना, नहीं तो तुम्हें बहुत बड़ी सज़ा मिलेगी। फिर भी उसने क्या किया, वो जाकर बेड पर सो गया। तो अगर उसके अंदर हाई इंस्टिंक्ट कोई उसकी मूल प्रवृत्ति ना होती तो उसने ऐसी हिम्मत नहीं करनी थी। To uncover the sheets of duke's bed, तो उसके अंदर साहस नहीं होना था कि वो राजा के जो बेड हैं, ड्यूक के जो बेड हैं, उसकी शीट्स को अनकवर करे। And deliberately to lay himself down, और जानबूझकर वहाँ जाकर वो सो जाए, ऐसी उसकी हिम्मत नहीं होनी थी। ठीक है, हिमसेल्फ डाउन बिटवीन देम, उन शीटों के अंदर जाकर खुद सोने की उसकी हिम्मत नहीं होनी थी। When the rug और the carpet presented an obvious couch still far above his pretensions. देखिए रग कहा गया कंबल, एक छोटा सी बोरी कह सकते हैं, छोटा सा कंबल कह सकते हैं, जबकि एक कंबल और एक कारपेट कालीन बिछाया जाता है। प्रेजेंटेड एन ओबियस काउच, उसको लेटने के लिए दे दिया जाता है कि तुम यहाँ पर लेट जाना, किसी बोरी पर या किसी कालीन पर या किसी कंबल बिछाकर उसको दे। Still far above his pretension, मतलब उसकी औकात से ऊपर है। मतलब chimney sweeper का काम करता है तो उसकी औकात क्या थी कि वो या तो कंबल बिछाकर या कोई बोरी बिछाकर या कालीन बिछाकर वो सो सकता था, लेकिन वो जाकर सीधा बेड पर सो गया। तो इससे क्या पता चलता है कि उसने ये बहुत बड़ा दुस्साहस कर दिया है। तो ये चीज़ें भी जब उसकी औकात से ऊपर थी तब वो इतनी हिम्मत कैसे कर सकता है। Is this parable I would ask, मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या ये हो सकता है, क्या संभावना है। Still if the great power of nature which I contend for had not been manifested with him, तो क्या ऐसा संभव नहीं है कि वही पावर ऑफ नेचर जो मैंने बताया था, मूल प्रवृत्ति, क्या ये काम उस मूल प्रवृत्ति ने नहीं करवाया उससे? प्रॉम्प्टिंग टू एडवेंचर, प्रॉम्प्ट करना होता है उकसाना, उसको ये एडवेंचर करने के लिए, उसको ये दुस्साहस करने के लिए, ऐसा नहीं है कि इस मूल प्रवृत्ति ने उसको उकसाया होगा। Doubtless this young noble man, for such my mind misgives me, that must be. तो निसंदेह ये यंग जो है, ये छोटा बच्चा जो है किसी कुलीन परिवार का था, ये कोई नोबल मैन था। For such my mind misgives, हो सकता है कि मेरे माइंड से गलती हो रही हो या मेरा माइंड जैसा कह रहा हो, हो सकता है कि वो बच्चा हो, अवश्य हो, हो सकता है वो ना हो, हो सकता है मेरे माइंड से गलती हो गई हो, लेकिन मैं उसको एक नोबल मैन कहूँगा। Was allured by some memory, उसको कोई पुरानी याद ने ललचा दिया हो, अलोर कर दिया हो, पुरानी याद आ गई हो। Not amounting to full consciousness of his condition in infancy, मतलब वो अपनी जो कॉन्शियसनेस है, अपना जो होश है, वो गवा बैठा और अपने बचपन में इन्फेंसी में चला गया हो। मतलब अब वो है अपने उस अतीत को याद करके वहाँ सोने के लिए चला गया हो। When he was used to be lapped his by his mother और his nurse, जब वो अपनी माँ की गोद में या अपनी दाई माँ की गोद में सोया करता था, हो सकता है कि ये मूल प्रवृत्ति जो है, ये उसकी जो आदत है, उसको ये दुस्साहस करने के लिए उसने प्रेरित किया हो। मतलब बचपन की वो याद आ गई होगी। In just such sheets as he there found, in bed sheet में जैसे वो पाया गया है वहाँ पर, ठीक है। इनकॉन्यूबल एंड रेस्टिंग प्लेस, मतलब ऐसा लग रहा था वो उसको एक रेस्टिंग प्लेस, वास्तविक बिस्तर लग रहा हो। इनकॉन्यूबल मतलब उसको वास्तविक बिस्तर का एहसास हो रहा होगा कि मेरा वास्तविक बिस्तर ये है। Okay, and by no other theory, इसके अलावा और कोई सिद्धांत नहीं बनता, then by this sentiment of pre existence state, कि ये जो उसकी भावना है प्री एग्जिस्टेंस स्टेट की, कि पहले वो ऐसा रहा होगा, ऐसे रहा होगा, इसके अलावा और कोई थ्योरी नहीं बनती, उसका सोने का और कोई कारण नहीं हो सकता। As I may call it, मैं इसको कह सकता हूँ, आप माने या ना माने, आप सोच सकते हैं कि हो सकता है उसका कोई और कारण हो, लेकिन मैं तो यही कहूँगा। Can I explain a deed so venturous and indeed upon any other system, so indecorous in this tender but unseasonable sleep. तो can I explain a deed so venturous, तो क्या मैं ऐसे साहस भरे कार्य की कोई और व्याख्या कर सकता हूँ, so indecorous upon any other system, या कोई और ढांचे से ऐसा हुआ हो, so indecorous in this tender but unseasonable sleeper. ये बहुत ही कोमल आयु में, बहुत ही छोटी सी आयु में तो असामान्य व्यवहार कर, कर रहा था। तो इसका और कोई कारण मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता, इसका कारण यही हो सकता है कि वो पहले सोया हुआ हो इस बेड पर। ये देखते हैं पैरा नंबर 15, नेक्स्ट पैरा है। My pleasant friend Jem White was so impressed with a belief of metamorphosis.
Like this frequently taking place. तो मैंने अपने दोस्त जेम वाइट को ये कहानी सुनाई तो वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ इस कहानी से। मेटामॉर्फोसिस का मतलब है रूप रूपांतरण करना, रूपांतरण करना या रूप परिवर्तन करना। तो किस तरीके से एक बच्चे ने एकदम से अपना रूप परिवर्तन कर लिया, एक chimney sweeper से एक यंग प्रिंस के समान बिहेव करने लग गया। तो मेरा दोस्त, दोस्त का नाम याद रखना जेम वाइट, वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ इस कहानी को सुनकर, इस तरह की थ्योरी को सुनकर, ठीक है, जो ऐसे रूप परिवर्तन होते हैं इस विश्वास को लेकर। That in some sort to reverse the wrongs of fortune in this poor challenging he instituted an annual feast of chimney sweepers. तो इतना ज़्यादा प्रभावित हुआ तो उसने क्या किया, that in some sort of reverse, किसी तरह का बदलाव वापस लौटाना, the wrongs of the wrongs of fortune in this poor challenging. तो ये चुनौतीपूर्ण बच्चे जो हैं, जिनको समाज ने एक चुनौती दे रखी है, इनके जीवन में जो दुख हैं उनको रिवर्स करने के लिए, दुखों को थोड़ा सा कम करने के लिए उसने क्या किया, उसने एक annual feast, he instituted an annual feast for of chimney sweeper. तो उसने क्या किया, एक दावत का प्रबंध किया कि हर साल वो chimney स्वीपर के लिए एक दावत रखने लग गया। At which it was his pleasure to officiate as a host and waiter. तो वहाँ पर वो एक वेटर के रूप में सर्व भी करता था और एक मेज़बान के रूप में मेज़बानी भी करता था। मतलब इस पार्टी को ऑर्गेनाइज भी वो करता था और वेटर का काम भी खुद करता था, मतलब खुद सर्व करके दिया करता था बच्चों को। बहुत बड़ी इसने एक फीस्ट रखी chimney स्वीपर, वो स्पेशल chimney स्वीपर के लिए थी। It was a solemn supper supper held in Smithfield. तो ये वार्षिक दावत होती है और बहुत ही अच्छी दावत होती थी स्मिथफील्ड में। Upon the yearly return of fair Saint Bartholomew. Bartholomew एक सेंट है, उनके जो मेला लगता है, हर साल एक मेला लगता था, तो उस बर्थोलोम्यू के मेले के अवसर पर ये भोज रखा जाता था, ये दावत रखी जाती थी। Cards were issued a week before to the master sweeps in the and about metropolis. तो महानगरों के अंदर और आसपास रहने वाले जितने भी chimney स्वीपर थे, उनके जो मास्टर्स हुआ करते थे, उनको क्या है, जितने भी chimney स्वीपर्स थे उनको क्या किया करते थे, कार्ड्स इशू कर दिया करते थे, इनविटेशन कार्ड दे दिया करते थे। Confining the invitation to their younger fry. तो उसमें ये स्पेशल लिखा होता था कि छोटे बच्चों के लिए यह, बड़े chimney स्वीपर्स के लिए नहीं है, छोटे बच्चे जो chimney स्वीपर का काम करते हैं, ये दावत सिर्फ उनके लिए है। Now and then an elderly stripling would get in among us and be good naturedly winked at.
तो क्या है, कभी कभार क्या होता था, कोई एल्डरली chimney sweeper भी आ जाता था वहाँ, छोटे छोटे बच्चों को इकट्ठा हुआ देख के, तो कोई बुजुर्ग भी आ जाता था, कोई बड़ा व्यक्ति भी आ जाता था। तो हम क्या, अच्छा नेचर था हमारा। राइटर कह रहा है मेरा दोस्त बहुत ही अच्छे स्वभाव का था, वो इग्नोर कर देता था इस बात को। विंक एट का मतलब अनदेखा कर देता था, देख कर भी एक आधा माफ़ है, चलो आ गया तो आ गया। But our main body was infantry, लेकिन हम जिनके लिए दावत रखते थे मेन बॉडी कौन होती थी, इन्फेंट्री, वो छोटे छोटे बच्चे हुआ करते थे। One unfortunate wight indeed who relying upon his dusky suit had intruded himself into our party. एक समय की बात बता रहे हैं कि एक वाइट, एक स्पेसिफिक पर्सन था, एक विशेष व्यक्ति, वाइट का मतलब यहाँ एक विशेष व्यक्ति से है कि एक विशेष व्यक्ति जो अपने आप को chimney sweeper होने का दिखावा कर रहा था, वैसे काले कपड़े पहन कर आ गया। ठीक है, who relying upon his dusky suit had intruded himself into our party, वो भी हमारी पार्टी में शामिल हो गया। But by tokens was providentially discovered in time to be no chimney sweeper, लेकिन उसके हाव भाव से, उसके तौर तरीकों से, उसकी कुछ निशानियों से पता चल गया कि वो chimney sweeper नहीं है। टाइम पर हमें पता चल गया कि वो chimney sweeper नहीं है। All is not soot which looks so, मतलब हर जो काली चीज़ वो कालिख नहीं होती। ठीक है, मतलब काले कपड़े पहनने से कोई chimney sweeper नहीं बन जाता। Was quoted out of the presence with universal indignation, मतलब सभी ने मिलजुल कर बड़ा गुस्से से फटकार लगा के, यूनिवर्सल इंडिग्नेशन का मतलब है, इंडिग्नेशन का मतलब है कि सभी ने फटकार लगाकर, डांट लगाकर उनको भगा दिया। Okay, as not having on the wedding garment, कि ऐसा कहा जाता है कि उसने वो स्पेसिफिक वस्त्र नहीं पहने थे जो उसके पहने हुए, ये मतलब वेडिंग में स्पेशल पहन के जाते हैं ना, वो पहने हुए थे, तो जो बच्चों के होते हैं वो कपड़े नहीं पहने थे। But general the greatest harmony prevailed, लेकिन सामान्य तौर पर वापस फिर वही तालमेल बैठ गया, हारमोनी स्थापित हो गई, मतलब वापस उसको भगाने के बाद वहाँ पर सामंजस्य बैठ गया। ठीक है, उसको भगा दिया। Place chosen was convenient spot among the pens. देखो जो जगह इस दावत के लिए चुनी जाती थी वो एक बहुत ही सुविधाजनक, सुलभ और सुविधाजनक स्थान होता था अमंग the pens, जो कि पशुओं का बाड़ा होता है, जानवरों का बाड़ा होता है, उसके बीच एक जगह चुन ली जाती थी, वहाँ ये दावत रखी जाती थी। At the north side of the fair, जो मेला लगता था उसके नॉर्थ साइड में, ठीक है, मेला लगता था उस मेले के नॉर्थ साइड में इस जगह को चुना जाता था, as to be impervious to agreeable hubbub of that vanity, मतलब not so far distant as to be impervious to the agreeable hubbub of that vanity, मतलब इतना ज़्यादा दूर नहीं होता था, नॉट सो फार डिस्टेंट, इतना ज़्यादा दूर नहीं था, to be impervious to agreeable hubbub of the vanity. Hubbub होता है शोरगुल, संगीत जो उत्पन्न होता था, मेले की चहल पहल होती थी, हबब उसको कह देते हैं। तो जो मेला लगता था इतना दूर नहीं था, ये दावत रखी जाती थी, इतनी दूर नहीं रखी जाती थी कि उस मेले की चहल पहल ना सुनाई दे, जो कि कानों को अच्छी लगती है। But remote enough to be the obvious to such interruption of every gaping spectator in it. तो इतनी दूर रखी जाती थी, स्पष्ट रूप से इतनी दूर रखी जाती थी वो दावत कि जो आने वाले लोग हैं, विजिटर हैं, गैपिंग स्पेक्टेटर कहा गया, जो मुंह खोल खोल कर, मुंह फाड़ कर देखते हैं, ऐसे व्यक्तियों की पहुंच से थोड़ा सा दूर रखा गया था। मतलब इसमें प्लेस बताया गया है कि जो इस दावत के लिए स्थान चुना जाता था वो एक जानवरों का बाड़ा होता था जो कि मेले के नॉर्थ साइड में बना हुआ होता था। मेले इतना ज़्यादा दूर नहीं था कि मेले, जो मेले का शोरगुल है, जो वहाँ की चहल पहल है, कुछ संगीत है, कानों को अच्छा लगता है, वो ना सुनाई दे, और इतना नज़दीक नहीं होता था कि मेले में आने वाले लोग या आने जाने वाले लोग मुँह फाड़ कर उनको देखते रहें। The guest assembled about seven, जितने भी मेहमान थे सात बजे तक आ जाते थे। In those little temporary parlours three tables were spread with napery. वो टेम्प्रेरी पार्लर्स होते थे, बड़े बड़े कमरे बनाए जाते थे, तंबू सामान बनाए जाते थे, टेम्प्रेरी पार्लर थे। वहाँ पर तीन बड़े बड़े मेज़ लगाए जाते थे और उन पर मेज़ पोश बिछा लिए जाते थे। Not so fine as substantial, और वो मेज़ पोश इतने उत्तम क्वालिटी के नहीं थे। And every board a comely hostess presided with pan of hissing sausage. Sausage, ठीक है, सॉसेज होता है एक प्रकार का मांस है, ठीक है, एक मतलब सस्ता मांस मिलता है, उस प्रकार का मांस है। तो उन तीनों टेबल पर एक, एक सुंदर स्त्री एक पैन के साथ जिसमें उस मांस को पकाया जाता है वो लेकर और उस खाद्य पदार्थ को लेकर खड़ी रहती थी। The nostrils of young rogues dilated at the savour, मतलब इस खाद्य पदार्थ की सुगंध से इनके नथुने फूल जाते थे। जितने भी रॉग्स वो शैतानी बच्चे होते थे, तो इनके जो नॉस्ट्रिल्स, नॉस्ट्रिल्स होते हैं नथुने, तो इनके नथुने उसकी सुगंध से, उस फ्रेगरेंस से फूल जाते थे, उस जो खाना बना होता था। James White as a head waiter had charge of the first table. James White जो थे, जेम वाइट जिनको कहा जाता है, तो वो फर्स्ट टेबल को होस्ट करते थे। And myself with our trusty companion John Fenwick Bigod, उनका नाम है बिगॉड, जॉन फेनविक का।
तो मैं अपने बहुत ही विश्वसनीय मित्र बिगॉड यानी कि जॉन फेनविक के साथ दूसरे दो टेबल संभालता था। Order ordinarily ministered the to the other two, मतलब एक पर उनको और एक पर मैं खड़ा हो जाता था, ठीक है, ऑर्डिनल नंबर के रूप में। There was clamouring and jostling, वहाँ शोरगुल और धक्का मुक्की होने लग जाती थी। You may be sure who should get the first table, तो वहाँ इस बात को लेकर धक्का मुक्की हो जाती थी बच्चों में कौन फर्स्ट टेबल पर जाएगा, क्योंकि जेम्स वाइट जो इस दावत को ऑर्गेनाइज करते थे सभी उसके पास जाना पसंद करते थे, वहाँ लोग धक्का मुक्की करने लग जाते थे जल्दी जल्दी फर्स्ट टेबल पर पहुँचे। For Rochester in his maddest day could not have done the humours of scene with more spirit than my friend. देखो रोचेस्टर, अर्ल ऑफ रोचेस्टर की बात हो रही है, जो चार्ल्स सेकंड का फ्रेंड था, तो वो उसके पास जाया करता था किसी दावत में, तो इतना ज़्यादा आनंद मौज मस्ती किया जाता था कि सभी हंस हंस कर पागल हो जाते थे। तो इतना पागलपन तो जो चार्ल्स सेकंड है उसके फ्रेंड रोचेस्टर ने भी उसकी पार्टी में नहीं इतना आनंद भरी बातें, इतना हंसी मजाक किया होगा जितना हंसी मजाक हमारी पार्टी में होता था। Okay, After some genial expression of thanks for the honor of the company had done him, his inaugural ceremony was to clasp the greasy waist of old Dame Ursula, the fattest of the three. देखो सबसे पहले तो सबका स्वागत करता था, सबको धन्यवाद करता था मेरा फ्रेंड जेम वाइट जो है। सबसे पहले तो एक genial expression of thanks for the honour of the company, मतलब जितने लोग वहाँ आए हैं सबके सम्मान में दो शब्द बोलकर सबका धन्यवाद करता था। ओके, और उसके बाद उसकी इनॉग्रल मतलब उद्घाटन समारोह कैसे होता था, was to clasp the greasy waist of old Dame Ursula the fattest of the three, मतलब तीन औरतें जो खाना बना रही थी उनमें से एक सबसे मोटी थी जिसका नाम था उर्सुला, तो उसको जाकर वो गले लगाया करता था। उसके जो मतलब वेस्ट वगैरह, उसकी कमर वगैरह पर ऑयल ही ऑयल लगा होता था क्योंकि वो उस खाने को बना बना कर ऑयली हो जाता था, तो उसको गले लगाता था जाकर डैम उर्सुला को। That stood frying and fretting, जो कि बड़बड़ाती हुई और वो खाना बना रही होती थी और चिंतित सी होकर वहाँ खड़ी रहती थी, उसको जाकर वो गले लगा देता। इस बात पर वो क्या होती थी, हाफ ब्लेसिंग हाफ कर्सिंग, उसको गुस्सा भी आता था, ठीक है, हाफ ब्लेसिंग हाफ कर्सिंग, तो कुछ थोड़ा सा उसको अच्छा भी लगता था कि ये जो होस्ट है मेरा इतना सम्मान करता है। तो half blessing half cursing the gentleman, इस भद्र व्यक्ति को, इस सज्जन व्यक्ति को बड़बड़ाती थी भी, फटकारती थी भी, और थोड़ा सा उसके प्रति अच्छा भी महसूस करती थी कि मेरा इतना आदर करता है। ओके, तो इससे वो दावत शुरू हो जाती थी। And imprints upon her chasty lip a tender salute, और उसको उसके एक चेस्टी लिप पर एक हल्का सा चुंबन देकर एक आदर भाव प्रस्तुत करता था।
Whereat the universal host would set up a shout and tore the concave. और तभी क्या जो भी जितने भी लोग वहाँ आए होते थे, जितने भी होस्ट कर रहे होते थे, कंपनी हमारी, मैं, मेरा दोस्त फेनविक और एक ये होस्ट हो गया जैम वाइट और अन्य दो औरतें होती थी, सभी हंसने लग जाते थे इस सीन को देखकर। तो while hundreds of grinning teeth started the night with their brightness, और इसी चीज़ को देखकर सैकड़ों सैकड़ों जो सफ़ेद दांत है वो भी हंसने लग जाते थे। जैसे रात में सितारे चमक रहे होते हैं, ऐसे वो सैकड़ों दांत चमकने लग जाते थे। देखिए होता क्या था कि सबसे पहले तो जैम वाइट सबका स्वागत करता था, सबका आभार व्यक्त करता था कि वो इस कंपनी में आए। जितने भी वहाँ वेटर्स का काम कर रहे थे या खाना बना रहे थे या फिर जितने भी लोग वहाँ पहुँचे हैं उनका धन्यवाद करता। फिर जाकर वो उर्सुला, एक स्त्री थी उर्सुला जो बहुत मोटी थी और खाना बनाया करती थी, उसको गले लगाकर उसका धन्यवाद करता था और वो थोड़ी खिंच जाती थी। इसको देखकर जितने भी लोग थे वहाँ हंसने लग जाते थे और वो जब हंसते थे तो छोटे बच्चे भी हंसने लग जाते थे। तो ऐसा लग रहा था जैसे सैकड़ों सितारे आसमान में चमकने लग गए हों। लेखक को ऐसा प्रतीत होता था कि सैकड़ों सितारे आसमान में बहुत ही एक्सेसिव ब्राइटनेस के साथ चमक रहे हों। Oh, it was a pleasure to see the sable younker lick the unctuous meat with his more unctuous saying. देखो, अनक्टियस का मतलब है स्वादिष्ट, तो ये बहुत ही अच्छा दृश्य था। It was a pleasure, ये बहुत ही खुशी वाला दृश्य है, बहुत ही अच्छा दृश्य था। To see the sable younker, इन काले chimney sweepers को क्या करते हुए देखना, lick in the unctuous meat, कि वो अपने मुंह को उस स्वादिष्ट मीट में डुबो लेते थे। With his more unctuous saying, तो उसका आनंद तो लेते ही लेते थे, लेकिन उससे ज़्यादा स्वादिष्ट तो जैम वाइट की बातें लगती थी। जितने भी वहाँ यंकर्स आते थे, जितने भी chimney sweepers आते थे, उनको क्या है, जैम वाइट की बातें बहुत ही अच्छी लगती थी, वो बड़ा आनंद लेते थे उन बातों का। Okay, how he would fit the titbits of the penny mouth, वो किस तरीके से क्या करता था, फिट कर देता, छोटे छोटे टुकड़ों को उनके मुंह में फिट करता था, वो खुद तोड़ तोड़ कर खिलाता था। Reserving the lengthier links for the seniors, वो बड़े टुकड़े होते थे, लेंथियर लिंक्स जो होते थे वो बड़े chimney sweepers के लिए रिजर्व कर देता था, साइड कर देता था, छोटे छोटे बच्चों को छोटे छोटे टुकड़े खिलाता था। How he would intercept a morsel even the jaws of some young desperado, मतलब कोई छोटा सा बच्चा है कैसे वो इंटरसेप्ट कर लेता था, अलग कर लेता था, मुंह में डाल रहा होता था लेकिन फिर उसको निकाल लेता था, किस तरीके से उनको निकाल लेता था। उसका रीज़न क्या था, डिक्लेयरिंग it Must to the pan pan again to be brown for it was not fit for gentlemen's eating. वो कहता था कि इसको दोबारा गर्म करके लाओ, ये अभी मांस कच्चा है। वो छोटे छोटे बच्चों को अपने हाथों से खिलाया करता था। बड़े टुकड़े क्या है, बड़े बच्चों के लिए रख देता था, छोटे टुकड़े छोटे बच्चों को खिलाया करता था। लेकिन उसके हाथ में अगर कोई ऐसा टुकड़ा आ जाता जो कच्चा है तो उसके मुंह से ही निकाल लेता था कि अभी ये कच्चा है, इसको दोबारा पका के लाओ, क्योंकि ये भद्र व्यक्तियों का खाना नहीं है, अच्छे व्यक्तियों का खाना नहीं है, इसको अच्छे से पका के लेके आओ, फिर इसको खिलाएंगे। मतलब बड़ी रिस्पेक्ट के साथ उनको खाना खिलाया करता था, बड़े प्यार से खाना खिलाता था। Okay, how he would recommend this slice of white bread or that piece of kissing crust to tender juvenile. मतलब इन छोटे छोटे बच्चों को वो सॉफ्ट से पीस दिया करता था। Advising them all to have a care of cracking teeth. सबको एडवाइस देता था कि ध्यान से खाना, आपका दांत ना टूट जाए, आपके दांत क्रैक ना हो जाएं। Which were their best patrimony, जो उनको अपने पूर्वजों से, अपने माँ बाप से मिली हुई बेस्ट चीज़ थी, तो अपने दांतों का ख्याल रखना, ऐसा कहा करता था। नेक्स्ट देखिए, how gently he would deal about the small ale. तो बड़े प्यार से वो छोट एक हल्की सी शराब, स्मॉल एले कहा गया, हल्की सी शराब को वितरित किया करता था। As if it were wine, जैसे कि ये शराब ही हो, हल्की शराब थी बियर के समान, वो वितरित किया करता था बच्चों को। नेमिंग the ब्रीवर, उस शराब का नाम था brewer. And protesting if it were not good he should lose their custom. और ऐसा कहा करता था कि ये जो शराब है बहुत ही अच्छी शराब है, और अगर ये अच्छी ना हुई तो मेरी जो परंपरा चलती आ रही है वो हमेशा हमेशा के लिए लॉस्ट हो जाएगी। मतलब मैं बेहतर शराब ही आपको प्रस्तुत करता हूँ और ये बहुत ही हल्की है। और उनको एडवाइस भी देता था विद ए स्पेशल रिकमेंडेशन, उनको एक स्पेशल एडवाइस देता था to wipe the lips before drinking, कि शराब को पीने से पहले, इस बियर को पीने से पहले क्या है, अपने होठों को साफ़ कर लेना। उस पर वो मॉर्सल्स का वो मतलब जो मांस वगैरह खाया हुआ है तो वो लगा होगा या फिर कालिख लगी होगी, तो इस बीयर का स्वाद अनुभव नहीं होगा, अच्छे से स्वाद नहीं उठा पाओगे। तो सबको कहता कि आप अपने लिप्स को साफ़ कर लीजिए, वाइप कर लीजिए। ओके, ये स्पेशल रिकमेंडेशन होती थी उसकी। Then we had our toast the king the cloth. तब हम टोस्ट खाते थे और वो टोस्ट होता था राजा के नाम पर या फिर उन chimney sweepers के कपड़ों के नाम पर। ठीक है, तो वो कहता था कि अब हम राजा के नाम पर ये टोस्ट उठाते हैं, ये टोस्ट chimney sweepers के कपड़ों के नाम पर। Which whether they understood or not, उनको ये बातें समझ नहीं आती थी। Was equally diverting and flattering.
उनका ध्यान हटाने वाली होती थी, ठीक है। लेकिन फिर भी वो ऐसा दिखाते थे कि उनको समझ आ रही हैं, छोटे बच्चे थे उनको समझ नहीं आते थे। And for crowning sentiment which never failed, और अंत में वो एक बात कहते थे जो हमेशा हर पार्टी में कहते थे, may the brush supersede the laurel. देखो वो कहते थे कि शांति स्थापित हो जाए, कि शांति जो है, शांति के गीत या शांति इतनी स्थापित हो जाए कि वो लड़ाई झगड़े से भी आगे बढ़ जाए, मतलब शांति स्थापित करना चाहते थे। इस स्टेटमेंट पर वो अपनी बात ख़त्म करते थे। All these and fifty other fancies, ये बात, ये बातें और अन्य प्रकार की पचास और बातें वहाँ होती थी। Which were rather felt and comprehended by these guest, जो इन मेहमानों द्वारा बहुत कम समझे जाते थे। Would he utter standing upon the table, वो टेबल पर खड़े होकर बोलता रहता था। And prefacing every sentiment with a gentleman give me leave to propose so and so, और सबको कहता रहता था, प्रीफेस देता था कि हे भद्र व्यक्तियों मुझे ये बात कहने का मौका दो, अब मैं ये कहूँगा, ठीक है। तो इस तरीके से वो टेबल पर खड़े होकर बातें करता रहता था और ये बातें बच्चों को समझ नहीं आती थी। Which were prodigious comfort to the young orphan, लेकिन जब वो टेबल पर खड़े होकर बातें करता था तो इन बच्चों को बड़ा आनंद मिलता था। Every now and then stuffing into his mouth for it did not do to squeamish on this occasion. तो बार बार वो कभी किधर जाता था, कभी कहीं से कुछ उठाकर अपने मुंह में डाल लेता था। जैसे एक टेबल लगे होते हैं काफ़ी सारे, तो जब हमारा मन करता है उठा के मुंह में डाल लेते हैं, तो जगह जगह पर वो जाता अपने मुंह में कुछ ना कुछ डाल लेता था, क्योंकि for it did not do to be squeamish on this occasion, क्योंकि ऐसी दावतों में अपने हाजमे का ख्याल कौन रखता है, मतलब अपने हाजमे का ख्याल नहीं रखना चाहिए, वो नहीं रखता था। कभी कुछ उठा के खा लिया, ये नहीं देखता कि मेरा हाजमा ख़राब हो जाएगा, देखता रहता था, खाता रहता था। Discriminate pieces of those reeking sausage, ठीक है, सॉसेज मतलब जो वो मीट, मीट पका होता था तो उसके अलग-अलग टुकड़े मुंह में डाल लेता था। विच प्लीज देम माइटली, तो वो क्या जितने भी बच्चे वहाँ आते थे वो बड़े प्रसन्न होते थे। एंड वाज सॉवरियस्ट पार्ट, ये सबसे ज़्यादा आनंददायक हिस्सा होता था उनके जीवन का। You may believe of the entertainment, तो आप विश्वास कर सकते हो कि वहाँ कितना आनंद वो बच्चे और जेम वाइट और हम उठाते होंगे। और बाद में वो क्या कहता था, golden lads and lasses must as chimney sweeper come to dust, मतलब कितने सुनहरे बच्चे, लड़के और लड़कियां हैं, ये chimney sweeper के रूप में ही एक दिन मर जाएंगे। ये जो छोटे-छोटे बच्चे हैं तो इनका भविष्य जो है इतना काला हो गया कि वैसे तो ये बच्चे किसी अच्छे कुल में पैदा हुए लगते हैं और बहुत ही गोल्डन चाइल्ड हैं, लेकिन इनका जो भविष्य अब ख़त्म हो जाएगा, डस्ट में मिल जाएगा chimney sweepers के रूप में। नेक्स्ट देखिए, लास्ट पैरा है, जेम्स वाइट इज इंस्टिंक्ट। अब जेम्स वाइट की क्या, जेम्स वाइट की क्या मृत्यु हो गई। And with him all these suppers have long ceased, और उसके साथ ही ये जितने भी भोजन दावतें थी वो समाप्त हो गई। जैसे जेम वाइट की डेथ हुई ये भोजन दावतें समाप्त हो गई। He carried away with him half the fun of the world, इस दुनिया का आधा आनंद अपने साथ ले गया, क्योंकि जैसे ही जेम वाइट की मृत्यु हुई किसी ने वो दावत दोबारा नहीं रखी, तो जो अपनी मृत्यु के साथ इन बच्चों का आधा आनंद, इनकी दुनिया का आधा आनंद ले गया। व्हेन ही डाइड, जब उसकी मृत्यु हुई। Of my world at least, कम से कम मेरी दुनिया का भी आधा आनंद वो अपने साथ ले गया। His old clients look for him among the pens, तो उसके जो ओल्ड क्लाइंट हैं वो बच्चे हैं, वो वहाँ आते हैं, ओल्ड क्लाइंट वहाँ आकर उस बाड़े में, जानवरों का जो बाड़ा जहाँ दावत होती थी वहाँ ढूंढते हैं उसको, एंड मिसिंग हिम, और उसको बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। Repose the altered feast of Bartholomew, मतलब वापस वो क्या करते हैं, उस दावत को देखते हैं जो कि मेला लगता है बर्थोलोम्यू के, तो वो बहुत ज़्यादा बदल गया है, उसको कोसते हैं कि ये कैसा मेला हो गया है। And the gallery of Smithfield departed forever, और वहाँ की जो शान थी, सौंदर्य था, वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। तो जो बच्चे आनंद उठाने के लिए आते थे अब उनको वो आनंद नहीं मिलता। तो ये था इसका लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन। देखिए अब इसके क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम के नज़दीक मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर दूंगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.